तेलंगणा प्रजलन दरीकी ना अभिनन्दनुलू तेलंगणा की गवर्नर तमिल साइस संदर राजन जी केंद्रिय मंत्रि मंडल के मेरे सहयोगी नितिन गड़करी जी जी कुषन डेडी जी बाई संजय जी अन्य महनुभाव और तेलंगणा के मेरे भाईयों और बहनों हाल ही में तेलंगणा ने अपनी स्थापना के नव वर्ष फूरे किये हैं तेलंगणा राज्य भलेई नया हो लेकिन भारत के इतिहास में तेलंगणा का कॉंटिबिशन यहां के लोगों का योगदान हमेशा बहुत बड़ा रहा है तेलुगू लोगों के सामर्थ ने हमेशा भारत के सामर्थ को बढ़ाया है इसलिए आज जब भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी एकोनोमिक पावर बना है तो उसमें भी तेलंगणा के लोगों के बड़ी भूमिका है और ऐसे में आज जब पुरी दुनिया भारत में इंवेस्टमेंट के लिए आगे आ रही है विक्सित भारत को लेकर इतना उत्सा है तब तेलंगणा के सामने अवसर ही अवसर है साथियों आज का नया भारत युवा भारत है बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ भारत है 21 वी सदी के इस तीसरे दस्वक में हमारे पास एक गोल्डन पिरियड आया है हमें इस गोल्डन पिरियड के हर सेकेंड का पूरा इस्तमाल करना है देश का कोई भी कोना तेज विकास की किसी भी संभावना में पीछे नहीं रहना चाहिए इनी संभावनाओं को बल देने के लिए बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने तेलंगना के विकास पर यहां की कनेक्टिविटी पर विशेश ध्यान दिया है इसी कड़ी में आतेलंगना की कनेक्टिविटी और मेनिफेक्ट्रिंग से जुड़े छे हजार करोड रुपे के प्रोजेक्स का सलान्यास की आ गया है इन सभी प्रोजेक्स के लिए बैतलेंगना की जनता को बहुत-बहुत बधाई देता हूं साथियों नए लक्ष हो तो नए रास्ते भी बनाने पड़ते हैं भारत का तेजविकास पुराने इंफ्रास्ट्रक्टर के बल पर संभव नहीं था आने जाने में अगर जाना टाइम बेस्ट होगा लॉजिस्टिक्स अगर महेंगा होगा तो बिजनेस को भी नुक्सान होता है और लोगों को भी परिशानी होती है इसलिए ही हमारी सरकार पहले से कहीं अधीक स्पीड और स्केल पर काम कर रही है आज हर प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए पहले से कई गुना तेजी से काम हो रहा है आज पूरे देश में highway, expressway, economic corridor, industrial corridor एक जाल बीचा रहा है Two lane के highway, four lane में और four lane के highway, six lane में बढ़ले जा रहे है नव साल पहले जहां तेलंगणा का नेश्टलन highway network डाई हजार किलोमेटर का था, आज ये बढ़कर पाँच हजार किलोमेटर हो चुका है आज तेलंगणा में पच्ची सो किलोमेटर की नेश्टलन highway परियोजना है, निर्माण के अलग-अलग फेजित में है भारत माला परियोजना के तहट जो दर्जनों कोरिडोर्स देश में बन रहे हैं, उनमें से अनेग तेलंगणा से होकर के गुजरते हैं हैद्राबाद इंदोर economic corridor, सूरत चिन्नाई economic corridor, हैद्राबाद पणजी economic corridor, हैद्राबाद विजागापटम inter corridor ऐसे कितने ही उदारण हमारे सामने हैं, एक प्रकार से तेलंगणा आस पडोस के economic centers को जोड रहा है, आर्थिक गतिवितियों का हब बन रहा है, साथियों, आज नागपूर विजयवाडा corridor के मंचेरियल से वारंगल section का भी सिलान्यास हुआ है, ये तेलंगणा को महाराष्टर और आंदर प्रदेश से आध्विनिक connectivity देता है, इससे मंचेरियल और वारंगल के बीच की दूरी बहुत कम हो जाएगी, और ट्रैफिक जाम के समस्यां भी कमी आएगी, ये विशेश रुप से उनी एरियास से गुजरता है, जहां विकास का भाव था, जहां आमारे ट्राइबल कम्यूनिटी के बहन बाई बड़ी संख्या में रहते हैं, ये कोरिडर मल्टी मोडल कनेक्टिविटी के विजन को भी मज़ूती देगा, करिम नगर वारंगल सेक्षन के फोर लेन में बदलने से, हैधराबाद वारंगल इंडर्स्टिविटी बढ़ा रही है, उसका लाब तेलंगणा के इंडस्ट्री को हो रहा है यहां के टुरियम को हो रहा है तेलंगणा में जो अनेक हरिटेस सेंटर से आस्ता के स्थान है वहां आना जाना बहुर अधिक सुविदाजनक हो रहा है यहां जो अग्रिकल्चर से जुड़े उद्योग है करिमनगर की ग प्रयासओं से मदद मिल रही है यानि किसान हो या फिर समर्विक स्टूडेंट हो या प्रफेश्वन सभी को इसका लाव हो रहा है इससे युवाओं को उनके घर के पास दी रोजगार के स्वरोजगार के नए अवसर भी मिल रहे है साथियों युभाओं के लिए रोजगार का एक और बड़ा माध्यम देश में मैनुफेक्शरिंग सेक्टर बन रहा है मेक इन इन्डिया अभ्यान बन रहा है हमने देश में मैनुफेक्शरिंग को प्रोजेक्शाहित करने के लिए PLI योजरा शुरू की है यहनी जो ज़्यादा मैनुफेक्चरिंग कर रहा है उसे भारत सरकार से विशेस मदद मिल रही है इसके तहट 50 से ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट यहां तेलंगणा में लगे हैं आप जानते हैं कि भारत ते इस वर्क्स डिफेंस एक्सपोर्ट में नया रिकॉर्ड बनाया है भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट 900 पहले 1000 रुपिये से 1000 करोड से भी कम था आज यह 16000 करोड रुपिये पार कर चुका है इसका लाब हाईदराबास सीथ भारत डाइनमेक्स लिमिटेड को भी हो रहा है साथियों आज भारती रेल भी मैनुफेक्टरिंग के मामले में नए रिकॉर्ड नए पढ़ाव तै कर रही है इन दिनों मेडीन इंडिया वंदे भारत ट्रेनों की बहुत चरत्या है बित्य वर्षों में भारती रेल ने हजारों आदुनी कोच और लोकोमेटी बनाए है भारती रेलिवे के सकाय कल्प में अब काजी पेड भी मेकिन इंडिया की नई उर्जा के साथ जुणने जा रहा है अब यहां हर मैने दर्जनों वैगन बनेंगे इस एक शेत्र में रोजगार के नए अवसर बनेंगे यहां के हर परिवार को किसे ना किसी रूप में लाब होगा यही तो सबका साथ सबका विकास है विकास के इस मंत्र पर देलंगना को हमें आगे बढ़ाना है एक बार फिर आप सभी को इस अनेक प्रकतिशिल कायरकमों के लिए आयोजनों के लिए विकास के नई धारा के लिए मैं बहुत बहुत बदाई देता हूँ बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ